नमस्कार दोस्तों, मैं हसनैन रजा आप सभी का Sahastra अकादमी के इस सेंट्रल मंच में पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम जिस सब्जेक्ट का अध्ययन करने के लिए यहाँ उपस्थित हुए हैं वो हिंदी है। जैसे कि आपको पता है कि 18 सितंबर को शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित होनी है और उसमें 30 मार्क्स का हिंदी का प्रश्न आने वाला है और इसमें भी जो इसकी इकाई सात, इकाई आठ और इकाई नौ है, इकाई सात, आठ और नौ, उसमें नौ नंबर का प्रश्न आने वाला है और ये हिंदी से थोड़ा सा कुछ अलग हट के है, है ना। तो उसी की चर्चा करने के लिए हम लोग आज यहाँ उपस्थित हुए हैं, जिसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे कि बच्चों में भाषा का विकास या बालकों में भाषा का विकास किस प्रकार होता है, विकास की प्रक्रिया क्या होती है, विकास के चरण क्या होते हैं। तो बिना देरी किए चालू करते हैं। तो आज हमारे पढ़ने की योजना क्या होगी, अगर मैं इस पर चर्चा करूं कि पढ़ने की योजना आज क्या होगी, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि भाषा क्या होती है। भाषा क्या होती है ये पहले देखेंगे हम। इसके बाद भाषाई विकास क्या होता है, भाषाई विकास क्या होता है इसे देखेंगे। और अंत में हम देखेंगे कि भाषा विकास के चरण क्या होते हैं, भाषा विकास के चरण क्या होते हैं। आप इसे बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखेंगे और इसका नोट्स आप बनाते हुए नहीं चलेंगे। क्यों नहीं चलेंगे? क्योंकि मैं आपको इसका नोट्स इस वीडियो के लिंक में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो आप उसे जा कर के वहाँ पर डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। चलो, तो आप इसे ध्यानपूर्वक केवल सुनते हुए चलेंगे, तभी आपको ये समझ में आएगा, क्योंकि ये पहली बार पढ़ने वाला टॉपिक है, है ना। इसको हर कोई सामान्य रूप से पढ़ता नहीं है। देखेंगे सबसे पहले भाषा। भाषा तो भाषा क्या होती है, सबसे पहले भाषा क्या होती है, तो इसको हम दो प्रकार से पढ़ेंगे। सबसे पहले इसका देखेंगे शाब्दिक अर्थ, शाब्दिक अर्थ, और उसके बाद इसको मैं परिभाषित करूंगा, ठीक है। शाब्दिक अर्थ, अगर मैं शाब्दिक अर्थ की पहले बात कर रहा हूं तो भाषा जो बनी है वो भाषा बनी है भाष धातु से, ठीक है, भाष धातु से। और इस भाष धातु का अर्थ होता है व्यक्त करना, व्यक्त करना। तो सवाल उठता है कि क्या व्यक्त किया जाए, क्या व्यक्त किया जाए, तो व्यक्त किया जाता है इसमें विचार, व्यक्त की जाती है इसमें भावना। इस चीज का आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। भाषा जो है भाष धातु से बनी है, इसका अर्थ होता है व्यक्त करना, विचारों और भावनाओं को व्यक्त करना, ठीक है। देखो आप इसकी परिभाषा देखते हैं, ठीक है। इसी के आधार पर मैं इसको परिभाषित भी कर सकता हूं। कैसे? कि भाषा, भाषा एक संचार का माध्यम है, या फिर भाषा एक सर्वस्वीकृत संचार का माध्यम है, जिसके द्वारा, जिसके द्वारा व्यक्ति अपने विचारों और भावनाओं को व्यक्त कर सकता है, ठीक है। तो भाषा एक माध्यम है। किसका माध्यम है? विचार और भावनाओं के अभिव्यक्ति का माध्यम है। इस चीज को आप ध्यान में रखेंगे। चलो, क्या केवल ये विचार और भावनाओं के अभिव्यक्ति का माध्यम है? तो नहीं, इसको देखते हुए समझेंगे। देखो, इसका, इसकी जो अवधारणा है थोड़ी सी और गहरी है, थोड़ी सी और डीप है, इसको समझेंगे। देखो, ना केवल विचार और अभिव्यक्ति, बल्कि ये मानव को मानव से जोड़ने वाली अवधारणा है, ठीक है, मानव को मानव से जोड़ने वाली अवधारणा। ये जो अवधारणा है, ठीक है, ये जो अवधारणा है वो एक समाज को दूसरे समाज से जोड़ती है, एक समाज को दूसरे समाज से जोड़ती है। इसके बाद देखो, चूंकि एक मानव और एक समाज, मानव को मानव से जोड़ दी, समाज को समाज से जोड़ दी, इसका मतलब मैं बोल सकता हूं कि ये जो अवधारणा है वो अखंडता की भावना को सुदृढ़ करती है, अखंडता की भावना को सुदृढ़ करती है, ठीक है। तो आप चाहे इसको उपयोगिता बोल दो इसकी, ठीक है, भाषा की उपयोगिता की भाषा की उपयोगिता क्या है? अगर एक व्यक्ति अपने विचारों को अभिव्यक्त ही नहीं करेगा, है ना, तो दूसरा व्यक्ति उसकी भावनाओं को समझ ही नहीं सकता। तो अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की भावना को समझता है, विचारों को आदान प्रदान करता है, तो उनमें अखंडता की भावना क्या होती है? सुदृढ़ होती है। दूसरा टॉपिक जो हमारा था वो था भाषाई विकास, ठीक है, भाषाई विकास। ये भाषाई विकास क्या होता है इसको समझेंगे हम। भाषाई विकास क्या होता है? तो सोचने वाली बात है, ठीक है, सोचने वाली बात है कि ये जो भाषा का विकास है, ठीक है, भाषा का विकास ये केवल मानव में पूर्ण रूप से विकसित एक प्रक्रिया है, ठीक है, जो केवल मानव में पूर्ण रूप से विकसित है, पूर्ण रूप से। मानव जैसी भावनाएं, जैसी जिन बातों को वो सोचता है, उन भावनाओं को अपने सामने वाले के समक्ष प्रकट भी कर सकता है, ठीक है। तो ये पूर्ण रूप से विकसित केवल मानव के जीवन में ही प्रक्रिया है, ठीक है। और एक जो शिशु होता है, ठीक है, एक जो शिशु होता है, आपको जानकर हैरानी होगी कि एक जो शिशु होता है वो केवल 10 माह में, ठीक है, जब वो 10 माह का होता है, किसी भाषा को समझने, किसी भाषा को बोलने की कोशिश करने लगता है, ठीक है, किसी भाषा को बोलने की कोशिश करने लगता है। इस चीज को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलो, तो मैं आशा करता हूं कि आपको भाषाई विकास समझ में आएगा। भाषाई विकास क्या प्रक्रिया है? किसी भाषा को बोलना और समझने को सीखने की एक प्रक्रिया है जिसे भाषाई विकास कहते हैं। अब यहीं पर से आपका जो सिलेबस है वो चालू होता है। आपके सिलेबस का जो पहला शब्द है वो है भाषा विकास का चरण। भाषा विकास का चरण, ठीक है, भाषा विकास का चरण। तो आप समझेंगे भाषा विकास के चरण में हम लोग को क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। यानी कि भाषा का जो विकास होता है वो स्टेप बाय स्टेप होता है, एकाएक नहीं होता है। तो वो स्टेप क्या होते हैं, अगर आपसे सामान्य रूप से पूछा, ठीक है, सामान्य रूप से, सामान्य रूप से भाषा विकास के कितने चरण हैं, भाषा विकास के कितने चरण हैं, कितने चरण हैं, तो आप ध्यान रखेंगे कि भाषा विकास के टोटल चार चरण होते हैं, अगर सामान्य रूप से पूछा, ध्यान रखेंगे। और ये चार चरण कौन-कौन से होते हैं इसको हम यहां पर देखेंगे, ठीक है। सबसे पहली जो अवस्था होती है उसको बोला जाता है बाल्यावस्था, ठीक है, बाल्यावस्था। इसके बाद दूसरे नंबर की जो अवस्था होती है उसको बोला जाता है पूर्व शिशु या फिर शैशवावस्था, पूर्व शिशु या शैशवावस्था, शैशवावस्था, शैशवावस्था। इसके बाद मध्य शैशवावस्था, मध्य शैशवावस्था, और आखिरी वाली जो अवस्था होती है उसको बोला जाता है किशोरावस्था, किशोरावस्था। ये चीज ये आपको सारा नोट्स में मिल जाएगा, लेकिन याद रखना कि ये वाला जो मैं आपको बताया सामान्य रूप से वो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन अपने को डायनेमिक अप्रोच लेकर के चलनी है, अपने को एग्जाम क्रैक करना है तो हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपको सामान्य रूप से पूछता है कि भाषा विकास के कितने चरण है, तो चार चरण है। एक आपकी बाल्यावस्था, पूर्व शैशवावस्था, मध्य शैशवावस्था और किशोरावस्था। इसके बाद जो आपके सिलेबस में है, क्या है आपके सिलेबस में, बच्चों में, ठीक है, बच्चों में भाषा विकास के चरण, भाषा विकास के चरण, ये है आपके सिलेबस में, इसको ध्यान में रखेंगे आप, ठीक है। इसको देखेंगे हम, देखो तो आपके सिलेबस में क्या है, आपके सिलेबस में है बच्चों में भाषा विकास के चरण, ठीक है। बच्चों में भाषा का विकास किस चरण से होता है, तो इसको याद रखेंगे कि मैं बच्चों में भाषा विकास की बात करूं तो एक जो बच्चा है वो पांच वर्ष में, ठीक है, पांच वर्ष में, सामान्यतः पांच वर्ष में किसी भाषा को बोलने लग जाता है, ठीक है। तो इस पांच वर्ष को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर सकता हूं, ठीक है, दो पार्ट में। एक जो डिवीजन होगा वो होगा प्रथम भाषा विकास का चरण, प्रथम भाषा विकास, ठीक है। और दूसरा जो चरण होता है, ठीक है, दूसरा चरण उसको बोल सकता हूं मैं उत्तरकालीन, उत्तरकालीन भाषा विकास का चरण, ठीक है, उत्तरकालीन भाषा विकास का चरण, इसको ध्यान में रखेंगे आप। ये जो प्रथम भाषा विकास का चरण है, इसमें कितनी अवधि होगी? इसमें होगी अवधि पंद्रह माह की, केवल केवल पंद्रह माह, ठीक है। यानी कि बच्चा पंद्रह माह में जितना सीख जाता है उसको प्रथम भाषा विकास के चरण में रखा जाता है। और पंद्रह माह के बाद, ठीक है, पंद्रह माह के बाद वो जितनी चीजें सीखता है उसको उत्तरकालीन भाषा विकास के चरण में रखा गया है, ठीक है। अब देखो, ये जो प्रथम भाषा विकास का चरण है, ठीक है, इसको भी मैं अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर सकता हूं। कैसे कैसे डिवाइड कर सकता हूं? तो इसको मैं चार भाग में डिवाइड कर सकता हूं और इसको पांच भाग में, ठीक है। अगले स्लाइड में देखते हुए चलेंगे कि ये चार कौन से और वो पांच कौन से हैं, ठीक है। देखिए, प्रथम भाषा विकास का चरण, प्रथम सबसे पहले होता है रुदन, रुदन यानी कि रोना, ठीक है। और दूसरा, दूसरा होता है आपका बलबलाना, बलबलाना, ठीक है, बबलिंग। और तीसरा होता है आपका हाव भाव, हाव भाव, ठीक है। और चौथा होता है आपका हाव भाव को गेस्चर बोलते हैं, सांकेतिक अभिव्यक्ति, सांकेतिक अभिव्यक्ति, ठीक है। ये तो ये चार चरण होते हैं किसके? प्रथम भाषा विकास के, यानी कि पंद्रह माह तक, ठीक है, पंद्रह माह तक के ये चार चरण होते हैं। इसके बाद जो द्वितीय वाला मैं बताया आपको, या फिर उत्तर, द्वितीय भाषा विकास का चरण या उत्तर भाषा विकास का चरण, ये पंद्रह माह के बाद की अवधि होती है। और इसमें जो पांच चरण होते हैं, पहला होता है इसमें किसी भाषा को समझना या अन्य व्यक्ति को समझना, किसी भाषा को समझना। इसके बाद, है ना, इसके बाद होता है शब्दावली का निर्माण, ठीक है, अपनी शब्दावली बनाता है बच्चा। इसके बाद इन्हीं शब्दों को मिलाकर, ठीक है, शब्दों को मिलाकर वाक्य की रचना करना सीखता है बच्चा, किसमें? तीसरी अवस्था में। इसके बाद चौथे नंबर में वो सीखता है उच्चारण, और पांचवें नंबर में वो बच्चा सीखता है क्या? भाषा का स्वामित्व, ठीक है, भाषा का स्वामित्व। अब ये कोई चरण नहीं है, ठीक है, ये जो आखिरी चरण है भाषा का स्वामित्व, ये कोई चरण नहीं है, ये अंतिम अवस्था है पांचवें वर्ष की, जिसमें एक बच्चा पूरी तरीके से एक भाषा को पढ़ना और लिखना सीख जाता है। पूरी तरीके से नहीं, पढ़ना, बोलना तो पूरी तरीके से सीख जाता है, लेकिन लिखना अंशतः सीखने लगता है वो, ठीक है। चलो तो देखेंगे इसको एक एक करके, हम लोग इसको डिटेलिंग में देखना चालू करते हैं। सबसे पहले जो रुदन है उसको डिस्कस करेंगे, रुदन को, है ना, रुदन।
इसको अपन किसके अंतर्गत पढ़ रहे हैं? प्रथम, ठीक है, प्रथम भाषा विकास के चरण के अंतर्गत पढ़ रहे हैं। रुदन, रुदन यानी कि रोना। देखो ये जो रोना होता है, ठीक है, ये भाषा का पहला स्पष्टीकरण होता है, ठीक है, भाषा का पहला स्पष्टीकरण, याद रखेंगे इसको। यानी कि एक जो बच्चा है अपनी भावना को, अपनी मांगों को कैसे व्यक्त करता है? रो करके व्यक्त करता है, ठीक है, रो करके। तो ये भाषा को यानी कि विचारों के संप्रेषण का पहला स्पष्टीकरण होता है। एक भाषाविद है जिसका नाम है रिबल, रिबल याद रखेंगे। रिबल ने इसे आपात श्वसन की स्थिति कहा है, ठीक है, आपात श्वसन की स्थिति। इसे भी आप याद रखेंगे कि आपात श्वसन की स्थिति रोने को किसने कहा है? तो रिबल ने कहा, ठीक है। इसके बाद दूसरा जो चरण है आपका, दूसरा चरण था हमारा बलबलाना, बल बलाना। देखिए अब ये जो बलबलाना है इसको मैं तीन पार्ट में डिवाइड कर सकता हूं, ठीक है। दो माह, प्रथम दो माह, इसके बाद तीसरे से चौथा माह और आपका बारह माह के भीतर, ठीक है, बारह माह के भीतर। तो ये जो दो माह है ना, दो माह, दो माह में बच्चा क्या करता है? केवल स्वर ध्वनियां बोलता है, स्वर ध्वनियां, है ना। आपके घर में एक बच्चा होगा तो आप इस बात को इमेजिन कर सकते हैं कि बच्चा दो माह का जब होता है तो आ, ई, उ इस टाइप के शब्द ही बोलता है। आ, ई, उ क्या है? आ, ई, उ जो है ये स्वर होते हैं, ठीक है। उदाहरण के तौर पर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ आ, ई, है ना, इस टाइप के शब्द वो बोलने लगता है। इसके बाद तीन से चार माह में, ठीक है, बच्चा जो है स्वर और व्यंजन दोनों प्रकार के वर्णों का उच्चारण करने लगता है, ठीक है। जैसे कि म, द, चा, है ना, जो सरल सरल व्यंजन होते हैं, जो सरल टाइप के व्यंजन होते हैं उनको वो बोलने लगता है। इसके बाद बारहवें माह में क्या होता है, उसका स्वर तंत्र थोड़ा सा मजबूत होता है, स्वर तंत्र जो है मजबूत होता है। और वो जो ये जो स्वर और व्यंजन को मिला करके बोल रहा था, अब वो क्या करता है, इसको लगातार उच्चारित करता है, लगातार बोलता है। जैसे कि वो जो माँ शब्द बोल रहा था, अब वो दोनों को मिलाएगा और माँ माँ बोलेगा, ठीक है, च च बोलेगा, तो आपको क्या लगेगा कि चाचा बोल रहा है, मामा बोल रहा है, ठीक है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं ये चीज़ आपके व्यवहारिक जीवन में भी होती है, इसको ध्यान में रखेंगे आप। दो माह तक के केवल स्वर ध्वनियाँ, तीन से चार में स्वर और व्यंजन, और बारह माह के भीतर स्वर तंत्र उसका मजबूत होता है और वो स्वर और व्यंजन को लगातार उच्चारित करने लगता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे। इसके बाद बलबलाने के बाद तीसरे नंबर में था आपका हाव भाव, ठीक है, हाव भाव यानी कि गेस्चर। देखो बच्चा अब रोने, स्वर और व्यंजन ध्वनि को बोलने के ऊपर एक सीढ़ी चढ़ जाता है, ठीक है। बच्चा का जो मस्तिष्क है थोड़ा सा और विकसित हो जाता है, ठीक है, मस्तिष्क यहाँ पर थोड़ा सा विकसित होता है। तो जैसे उसका मस्तिष्क मस्तिष्क विकसित होता है, वो क्या करता है, अपने हाव भाव को प्रकट करने के लिए, जैसे कि जब वो उसको सुख की अनुभूति होती है, ठीक है, सुख की अनुभूति, तो आप नोटिस करेंगे कि बच्चा क्या करता है इस समय, अपना जो बाह है, है ना, अपनी जो बाह है यानी कि उसकी जो बाहुएं हैं, अपनी बाह को फैलाता है, ठीक है, फैलाता है, मुस्काता है, ठीक है। अगर वो चिड़चिड़ाता है, ठीक है, अगर उसको चिड़ चिड़ होती है किसी बात से, गर्मी लग रही है या फिर मच्छर ने काटा है, तो वो क्या करता है, हाथ पैर को मारता है, हाथ पैर को चलाता है, ये चीज। अब ये रोने से थोड़ा सा ऊपर उठ चुका है ना एक लेवल, चलो तो ये हाव भाव में ये चीज आएगा, मतलब हाव भाव के जरिए वो बता रहा है कि मैं खुश हूँ या फिर मुझे कोई तकलीफ हो रही है, तो वो हाव भाव से प्रकट करके बताता है, बस और कुछ भी नहीं है। चौथा नंबर, सांकेतिक अभिव्यक्ति, ठीक है, सांकेतिक अभिव्यक्ति। अब यहां पर बच्चे का दिमाग थोड़ा सा और विकसित हो जाता है, ठीक है, और सांकेतिक अभिव्यक्ति में अब उसको पता है कि उसकी जो डिमांड है वो किस प्रकार पूरी होनी है, ठीक है। एक जो बच्चा है उसको पता है कि अगर उसको कुछ बोलना है, कुछ डिमांड करना है तो किस प्रकार वो करेगा। जैसे कि अगर उसको किसी प्रकार का दुख हो रहा है या फिर किसी प्रकार की तकलीफ हो रही है, कठिनाई हो रही है, ठीक है, कठिनाई, तो वो क्या करेगा, लगातार रोएगा, लगातार रोना। उसको समझ में आ गया कि अगर मैं लगातार रोऊंगा, बिना रुके रोऊंगा, तो सामने वाले को मेरी जो अभिव्यक्ति है, यानी कि सामने वाले को मेरा जो भावना है, कठिनाई की भावना है, वो समझ में आ जाएगी, तो वो लगातार रोने लगता है, ठीक है। चलो इसी प्रकार और भी कोई कई सारी चीज़ें रहती है, जैसे कि लगातार हाथ पैर को चलाना, है ना, कि वो अपनी सुख को प्रकट करता है कि मैं खुश हूँ, मेरा पेट भरा हुआ है, ऐसा। चलो तो आशा करता हूँ कि इतना आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आपका उत्तरकालीन, ठीक है, उत्तरकालीन भाषा विकास का चरण था, ठीक है, उत्तरकालीन भाषा विकास का चरण। इस उत्तरकालीन भाषा विकास को चरण को मैं पांच पार्ट में डिवाइड किया था, ठीक है, और यही मेन चरण होता है, मुख्य चरण यही होता है। देखो समझेंगे, सबसे पहले भाषा को समझना, भाषा को समझना। अब इसके अंतर्गत क्या-क्या अध्ययन किया जाता है इसको देखेंगे, ठीक है। देखो भाषा विकास का ये वास्तविक चरण है, ठीक है, वास्तविक चरण। अब यहीं पर बच्चा क्या करता है, बच्चा जो है सामने वाले के हाव भाव को नोटिस करता है, ठीक है, कि उसको किस प्रकार की भाषा बोली जा रही है और उसके दिमाग में वो सदा के लिए बस जाती है, ठीक है। मतलब समझने की कोशिश वो कर रहा, कब कर रहा है, ये बारह माह के बाद वाला चरण है ना, बारह माह के बाद वाला चरण। देखो तो बारह माह के बाद देखो, इसलिए बोला जाता है कि बच्चे को अगर जल्दी कुछ सिखाना है तो परिवार के जो सारे सदस्य हैं, है ना, अगर किसी बात को वो बोल रहा है परिवार का एक सदस्य, तो सभी सदस्य उसी प्रकार से उस बात को प्रकट करे, किसके सामने, बच्चे के सामने। तब बच्चा समझ जाता है कि हाँ भूख लगना है तो इस प्रकार के इशारे हो रहे हैं, तो सारे सदस्य यही इशारा करें, है ना, तो बच्चा जल्दी समझ जाएगा। चलो, तो प्रथम भाषा का विकास का ये चरण था। और भाषा का वास्तविक मतलब भाषा विकास का वास्तविक चरण कौन सा है, भाषा को समझना। इसके बाद दूसरा नंबर शब्दावली का निर्माण, ठीक है, शब्दावली का निर्माण। देखो शब्दावली का निर्माण मतलब अपन जो बोल रहे हैं ना, हम जो बोल रहे हैं उसी को वो अडॉप्ट करता है, ठीक है, और उसी को अडॉप्ट करने के बाद सबसे पहले जो वो शब्द सीखता है वो भूख संबंधी शब्दों को सीखता है, ठीक है, भूख संबंधी शब्द यानी कि पेट जिससे भरेगा, है ना, उसको वो सीखता है, क्योंकि वो सबसे जरूरी नीड है उसकी। चलो इसको देखेंगे कि भूख संबंधी शब्दों को वो, इसको भी मैं तीन पार्ट में डिवाइड कर सकता हूँ, दो वर्ष, नहीं नहीं, सबसे पहले अट्ठारह माह, अट्ठारह माह, चौबीस माह और आपका अन्य, इसके बाद वाला, ठीक है। देखो तो 18 माह में सामान्यतः एक जो बच्चा है वो वैज्ञानिक रीति से 10 शब्द सीखता है, 24 शब्द, 24 माह में वो 29 शब्द औसतन सीखता है, और अन्य इसके बाद वो 200 से 300 शब्द तेजी से सीखता है, 300 शब्द तेजी से सीखता है वो इसके बाद, ठीक है। तो याद रखेंगे आप, इसमें भूख संबंधी शब्द होंगे, और ये जो सारे मैं आपको पीरियड बताया हूँ इसमें भी वो भूख संबंधी शब्दों को पहले सीखेगा। चलो नेक्स्ट आगे देखते हैं हम लोग। शब्दावली के निर्माण के बाद था आपका <clears throat> शब्दों से, शब्दों से वाक्यों का निर्माण, वाक्यों का निर्माण, ये चीज। चलो शब्दों से वाक्यों का निर्माण। तो एक जो बच्चा है शब्द से वाक्य कैसे बनाता है, ठीक है, इसको देखेंगे हम लोग। तो इसको भी मैं तीन पार्ट में डिवाइड कर सकता हूं, ठीक है। एक दो वर्ष, एक आपका ढाई वर्ष और एक आपका पांच वर्ष, ठीक है। देखो सबसे पहले एक जो बच्चा है दो वर्ष में केवल संज्ञा बोलना सीखता है, संज्ञा, ठीक है। इमेजिन करो, कल्पना करो कि आपके घर का बच्चा सबसे पहले मम्मा, है ना, पापा, या फिर दादा, केवल इसी प्रकार के शब्द बोलता है, ठीक है। तो चूंकि ये बोलने में भी आसान होते हैं, ये क्या है, ये केवल संज्ञा है, मम्मा पापा दादा, ये केवल संज्ञा है। इसके बाद वो और भी कठिन शब्दों की ओर जाता है, है ना, इन शब्दों को वो फिर सीखता है। चलो, तो सबसे पहले वो संज्ञा को बोलना सीखता है। इसके बाद ढाई वर्ष में वो संज्ञा और क्रिया दोनों को मिला करके बोलना सीखता है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर यहाँ पर क्या लिख सकते हैं कि जैसे कि मम्मा, मम्मा संज्ञा हो गया, और अगर उसको फूड सिखाया होगा खाने के लिए, है ना, मम्मा फूड, या फिर मम्मा, है ना, सूसू, ऐसा इस प्रकार के शब्द। तो ये कैसी, ये क्रिया है, है ना, वो जो बच्चे द्वारा की जानी है, या फिर बच्चा जो चाहता है इसको करना, तो वो संज्ञा के साथ क्रिया का उपयोग करता है। इसके बाद पांच वर्ष, ठीक है, देखो पांच वर्ष में क्या हो जाता है कि बच्चा जो आप पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच आप इंग्लिश में पढ़ते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच को हिंदी में क्या बोलते हैं, शब्द के भेद बोलते हैं। शब्दों के भेद जो है आठ प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, संबंध, समुच्चय और विस्मयादि बोधक। इन सभी शब्दों को, ठीक है, शब्दों के, शब्दों के सभी भेद को वो, ठीक है, सीख जाता है। कब तक के, पांच वर्ष तक के, ठीक है। चलो इसके बाद वाली प्रक्रिया, चौथे नंबर की प्रक्रिया आपकी उच्चारण, ठीक है। देखो अब उच्चारण में क्या करता है बच्चा, नकल, ठीक है, नकल करना, नकल की कोशिश करता है, अनुसरण की कोशिश करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया अभी कि एक बच्चा जल्दी किसी भाषा को सीख पाता है, कैसे सीख पाता है, अगर उसके आसपास भाषा की समानता हो, यानी कि एक भाषा को बोलने वाले समान लोग हो। अगर मैं खाना को खाना ही बोल रहा हूँ, खाने या खानों नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, और सभी परिवार के सभी सदस्य खाना को खाना ही बोल रहे हैं, तो बच्चा बहुत तेजी से उस खाना शब्द को अडॉप्ट कर लेगा, ठीक है। लेकिन अगर खाना शब्द के लिए अलग-अलग शब्द का उपयोग कर रहे हैं, परिवार का अलग सदस्य, कोई सदस्य कुछ बोल रहा है, कोई सदस्य कुछ बोल रहा है, तो वो जल्दी सीख नहीं पाता है, ठीक है। तो वो नकल या अनुसरण करने की कोशिश करता है, तो वो नकल अनुसरण करता है, तो अगर वो समान नकल करेगा, समान अनुसरण करेगा, तो वो बहुत तेजी से सीखता भी है, ठीक है। इसलिए बोला जाता है कि घर में अगर बच्चे हैं तो उसके साथ समानता का व्यवहार, यानी कि सभी को समान प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, समान प्रकार से किसी भाषा को उच्चारित करना चाहिए, ठीक है। इसके बाद पांचवा नंबर, जो आपका अंतिम स्टेज होता है भाषा के विकास का, वो होता है भाषा का स्वामित्व। भाषा का स्वामित्व। अब ये जो भाषा का स्वामित्व है, है ना, इसमें एक बच्चा क्या करता है, किसी भाषा को बोलना और लिखना, ठीक है, बोलना और लिखना प्रारंभ कर देता है, ठीक है। देखो ये जो बोलना और लिखना है, कठिन कठिन नहीं बोलता हूं, ठीक है। जैसे कि वन से टेन तक की गिनती वो बोलने लग जाता है। ए से जेड तक के अल्फ़ाबेट्स को वो बोलने लग जाता है है ना? अ से आहा तक के स्वरों को वो बोलने लग जाता है। क से जैसे कि उदाहरण के तौर पर ल तक के अगर आप उसको सिखाए हो तो वो इन शब्दों को बोलने लग जाता है है ना? इनको अगर आप लिखना सिखाओगे तो वो इसको पूरी तरीके से तो नहीं, लेकिन अंशतः लिखना और बोलना सीख जाता है, ठीक है? तो भाषा विकास का जो चरण है वो यहाँ पर होता है कंप्लीट। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो आप इसे शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोग भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।